नमस्कार दोस्तों, फ्री ऑनलाइन बेकिंग क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ मीना जैन। आज हम बना रहे हैं ये बढ़िया Homemade crush के साथ और Homemade cream cheese के साथ ये Cheese cake बनाएंगे, वो भी बिना Mould के और बिना ओवन के। तो चलिए आइए देखते हैं, रेसिपी की शुरुआत करते हैं। यह है cream cheese, ये blueberry crush और ये है strawberry crush. तो सबसे पहले हम cream cheese बनाते हैं। Cream cheese के लिए मैंने ये आधा लीटर दूध को गर्म किया है और उसमें दो से तीन टेबल स्पून घर की फ्रेश मलाई डाल दी है। दूध उबलने के लिए रखा है और इधर मैंने एक टेबल स्पून विनेगर लिया है, उसमें दो टेबल स्पून पानी मिलाया है। जैसे ही दूध उबल गया हमारा, हमने नीचे उतारा गैस से और उसमें धीरे धीरे करके ये विनेगर वाला पानी हमने डाल दिया है और छेना बना लिया है। ये इस तरह से हमारा छेना बन गया है और अब हम इसे ठंडे पानी से धो लेते हैं और निचोड़ लेंगे। इसकी फुल वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है और मैं उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगी। इस तरह हमारा ये छेना तैयार हो गया है। अब हम इसे वेट कर लेते हैं। इसका वेट हंड्रेड ग्राम आया है और इसे अब हम एक बाउल में लेते हैं। ये देखिए हंड्रेड ग्राम वेट आने के बाद अब हम इसे एक मिक्सर जार में ले लेते हैं। साथ में टू पिंच हम इसमें सॉल्ट डालेंगे और इसे ग्राइंड कर लेते हैं। इसे गरम गरम में ही करना है और इस तरह से ये एक बढ़िया हमारा cream cheese तैयार हो जाएगा घर पर। ये बहुत ही कम कीमत में तैयार हुआ है और छोटे शहरों में जहाँ पर नहीं मिलता है वहाँ के लिए ये बहुत ही काम की चीज़ है। ये इस तरह से हम इसे एक बाउल में ले लेंगे और इसे ढक कर पाँच से दस मिनट ठंडा करने के लिए रख देंगे फ्रिज में। इसे आप केक की आइसिंग में, कोई स्नैक्स के डिप में या फिर सैलेड की ड्रेसिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, अब हमने इसे रैप से पैक कर दिया है और इसे फ्रिज में रख देते हैं ठंडा करने के लिए। दस से पंद्रह मिनट ठंडा कर लेंगे, ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तब तक हम हमारा पॉट तैयार करते हैं। वैसे तो Cheese cake में जो Mould खुल जाता है साइड से क्लिप वाला, वो यूज़ करते हैं, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था। पर अगर नहीं है आपके पास तो हम कैसे बनाएं, तो इसके लिए मैंने एक रिंग लिया है। ये पाँच इंच का रिंग है और इसकी ढाई इंच हाइट है और इसे मैंने फाइल पेपर से इस तरह से कवर कर दिया। फाइल पेपर को डबल किया है और इस तरह से ये कर लिया है तैयार पॉट। अब मैं इसे इसके साइज की एक प्लेट में रखती हूँ।
इस तरह से चारों तरफ से अच्छा हमने इसको कवर कर दिया है फाइल पेपर से। अब ये एक मैंने प्लेट ली है और इसमें ये फिट हो रही है और इसे रख दिया है। ये 100 ग्राम बिस्किट लिए हैं मैंने, ये sweet biscuit हैं, ये डाइजेस्टिव बिस्किट हैं। आप कोई से भी sweet biscuit ले सकते हैं और अच्छे से इसे क्रश कर लें। क्रश कर कर अब हम इसमें बटर डालेंगे, 50 ग्राम बटर डालेंगे हम। बटर को हमेशा मेल्ट करके डालें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने बटर को 30 सेकेंड माइक्रो किया और इस मेल्ट करके इसमें हमने डाल दिया है। ये Cheese cake का बेस तैयार होगा बिस्किट से। और इसे अगर कम लगे तो आप एक से दो चम्मच और डाल सकते हैं, लेकिन अगर ये 100 ग्राम हम मैंने लिए हैं डाइजेस्टिव बिस्किट तो इसमें 50 ग्राम ये इस तरह से बराबर आ गया है। और इसे अच्छे से प्रेस करके हम सेट कर देंगे। इस तरह से अब हम इसे अलग रखते हैं और एक बाउल में ये जो हमने तैयार cream cheese किया था ये ले लेते हैं। और cream cheese लेने के बाद हम इसमें ये देखिए अच्छे से सेट हो गया हमारा।
फिर इसमें हम 100 ग्राम condensed milk डालेंगे। आप कोई सा भी ले सकते हैं, मिल्क मेड भी ले सकते हैं, मिठाई मेड भी ले सकते हैं या होम मेड भी ले सकते हैं। तो ये देख लीजिए, अभी मैंने यहाँ पर नेस्ले का मिल्क मेड लिया है। 100 ग्राम हम डालेंगे, 100 ग्राम या आधा कप ये इस तरह से डाल देंगे हम। उसके बाद हम डालेंगे घर की पिसी हुई चीनी डालेंगे 50 ग्राम या वन फोर्थ कप। ये देखिए। उसके बाद हम दो टेबल स्पून दही डालेंगे। दही हम थोड़ा गाढ़ा लें और फ्रेश लें। फिर हम इसमें दो से तीन table spoon Amul fresh cream डालेंगे। आप यहाँ पर व्हिप क्रीम भी डाल सकते हैं। और एक टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च डालेंगे, cornflour डालेंगे और एक लेमन लिया है, इसकी जेस्ट डालेंगे। ऊपर से हल्का हल्का हम इसे किस लेंगे, वाइट पार्ट नहीं आने देंगे और इस तरह से क्रश करके हम डाल देंगे थोड़ा सा और आधे लेमन का जूस डाल देंगे साथ में।
ये देखिए, और सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
अभी मैंने यहाँ पे हैंड विक्स का यूज़ किया है, आप इलेक्ट्रिक बीटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद हाफ़ टी स्पून इसमें vanilla essence डाला है और फिर से अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स अच्छे से कर लें, एक से दो मिनट करें ताकि सभी चीज़ें अच्छे से हमारी एक दूसरे में मिक्स हो जाए। अब हम ये हमारे तैयार पॉट में डाल देंगे, जो हमने बिस्किट का क्रश तैयार किया था इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए, ये हमने पोर कर दिया है इसमें और अच्छे से पोर करने के बाद एक से दो बार इसे टेप कर लेंगे ताकि एयर बबल इसके निकल जाए। मिक्सचर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बहुत गाढ़ी नहीं है और न बहुत पतली है। अब हम इसे एक स्टीमर में रखेंगे। हम यहाँ पर ओवन का यूज़ नहीं कर रहे हैं, विदाउट ओवन बना रहे हैं। तो हमने ये थोड़ा सा पानी लिया है एक पैन में, उसको उबलने रख दिया है, बीच में एक रिंग रखी है और इस तरह से ये प्लेट को धीरे से रख दिया है। थोड़ा हाथ बचा के रखें, भाप में गर्म है हमारा पॉट, इस तरह से, और अभी ऊपर से हमने ढक दिया है। आप इसे ओवन में भी बेक कर सकते हैं। अब हम बना रहे हैं strawberry crush. इसके लिए मैंने ये 100 ग्राम स्ट्रॉबेरी लिए, अच्छे से धो लिए, कट कर लिए और ये एक पैन में ले ली है। साथ में हमने इसमें दो से तीन टेबल स्पून शक्कर डाली है। वज़न में 50 ग्राम शक्कर है ये हमारी। आप कम ज़्यादा थोड़ा सा कर सकते हैं यहाँ पे शुगर को। और, और इसे फ्लेम को लो रखें, अच्छे से प्रेस करते हुए हम इसे एक से दो मिनट पका लेंगे। ये देखिए, और पूरा अच्छा पक जाने के बाद हम इसे एक बाउल में ले लेते हैं। इसमें मैंने कोई एसेंस नहीं डाला, कोई कलर नहीं डाला है, एकदम नेचुरल कलर है, बहुत ही खूबसूरत कलर आया है इसका। और बाउल में लेने के बाद इसे ठंडा कर लेंगे हम। इसे आप ब्रेड पर जैम की तरह यूज़ कर सकते हैं, आइसक्रीम में भी यूज़ कर सकते हैं और केक की फिलिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। अब बना रहे हैं हम blueberry crush. Blueberry के लिए मैंने 20 से 25 ब्लूबेरी ली है, अच्छे से धो ली है और ये देखिए एकदम फ्रेश वाली ब्लूबेरी ली है मैंने। इसे एक पैन में ले लेते हैं हम और इसमें एक टेबल स्पून पानी डालेंगे पहले और इसे एक मिनट लो फ्लेम पर हम पकाएंगे।
इसे कुचलते हुए हम एक से दो मिनट तक इसे इसी तरह से पका लेंगे। पकाने के बाद हम इसमें एक टेबल स्पून शक्कर डालेंगे और उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पका लेंगे। इसे भी हम जैम की तरह तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट होती है, बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है ये। इस तरह से ये इसे भी हम तैयार कर लेंगे और इसे भी आप केक में, अंदर फिलिंग में, आइसक्रीम में, कोई डेजर्ट में या ब्रेड पर लगाकर इस तरह से खा सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। आप हमेशा साल भर के लिए बना के रख सकते हो और जब चाहे जब यूज़ कर सकते हो। ये देखिए अब हमारा इस तरह से ये तैयार हो गया है। तैयार होने के बाद हम इसे एक बाउल में ले लेंगे और बाउल में लेने के बाद इसे भी हम ठंडा कर लेते हैं। इस तरह से आप अलग अलग फ्लेवर के क्रश तैयार करके रख सकते हैं। पाइनएप्पल, ऑरेंज, मैंगो, कीवी और अलग अलग तरह के आप Cheese cake तैयार कर सकते हो। तो ये देखिए बढ़िया एक हमारा तैयार हो गया है blueberry crush. अब हम एक पैन में बटर स्कॉच के लिए स्कॉच तैयार करते हैं और उसके लिए मैंने एक टेबल स्पून शक्कर ली है और इसे इस तरह से डाल दिया है। फ्लेम को लो रखा है हमने और इसी तरह से रखने के बाद ये धीरे से मेल्ट हो जाएगी। इसे हिलाना नहीं है और ये मेल्ट होने के बाद इसमें मैंने दो से तीन काजू के टुकड़े डाल दिए हैं। दो तीन काजू लेके आप इसमें चाहे तो बादाम भी डाल सकते हैं और पिस्ता भी डाल सकते हैं। इस तरह से इसे कोट कर लिया है हमने शक्कर में और एक प्लेट में इसे डाल दिया है और ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है प्लेट को, आप चाहें तो कर भी सकते हैं और इसे फैला देंगे। ये बढ़िया हमारी काजू की चिक्की तैयार हो जाएगी और इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं अलग। अब हम देखते हैं हमारा Cheese cake तैयार हुआ है क्या। आइए Cheese cake की तरफ चलते हैं अब हम। ये देखिए 35 से 40 मिनट के बाद एकदम बढ़िया हमारा Cheese cake तैयार हुआ है। ये बहुत ही अच्छा फूल गया है और इसका नीचे का पॉट का पानी भी ख़त्म हो गया है। उसके बाद मैंने दो से पाँच मिनट फिर इसी तरह बेक किया है। पानी ख़त्म होने के बाद इसमें ऊपर से कलर आ गया है। इसी तरह से आप रखें और ये देखिए बढ़िया और गर्म पॉट में ढककर पाँच से दस मिनट इसी तरह से रखा रहने देंगे। उसके बाद हम निकालेंगे और इसे फ्रिज में रखेंगे ठंडा होने करके और दो से तीन घंटे इसे सेट होने के लिए रख देंगे। सेट होने के बाद अब हम इसे बाहर निकालते हैं और इसे अनमोल्ड करते हैं।
ये देखिए, इसे बहुत ही धीरे से हमें अनमोल्ड करना है। अगर हमारे पास यहाँ पर क्लिप वाला पॉट होता तो हम इसी क्लिप खोल लेते हैं और ये आसानी से बाहर आ जाता है, जैसे कि मेरी पिछली वीडियो में आपने देखा था। और अब हमारे पास यहाँ पर हम विदाउट मोल्ड बना रहे हैं, मोल्ड नहीं है। और इसे धीरे धीरे प्रेस करेंगे ऊपर की तरफ एक हाथ से और रिंग को नीचे की तरफ प्रेस करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएगा। ये इस तरह से ये बाहर आ गया है और ये देखिए बढ़िया सेट हुआ है हमारा। अब हम इसे कट करते हैं। ये चारों तरफ से अच्छे से सेट हो गया है। अब हम इसे चार पीस में कट करते हैं। ये बहुत ही आसानी से कट हो रहा है और इस तरह से हमने इसे फोर पीस में कट कर लिया है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में अरेंज करते हैं और उसके पहले हमने जो चिक्की बना के रखी थी काजू की, उसे क्रश कर लेते हैं। ये देखिए हमने जो हमारी वो अच्छे से सेट हो गई है और इसे हमने कूट लिया है और ये हमारा अच्छा क्रश तैयार हो गया है। हमने एक प्लेट में अरेंज कर लिए इन्हें और सबसे पहले हम blueberry crush लगाते हैं। blueberry फ्लेवर का हम केक बनाते हैं, Cheese cake. ये मैंने अलग-अलग एक एक ट्रायंगल पर लगा रही हूँ। आप चाहें तो पूरे केक पर इसे लगा के सर्व कर सकते हैं। आप पूरा केक blueberry फ्लेवर का या अलग-अलग फ्लेवर का बना सकते हैं। इस तरह से ये blueberry crush हमने जो तैयार किया था वो लगा दिया है। साथ में एक से दो ब्लूबेरी भी हमने ऊपर से लगा दी है। अब हम स्ट्रॉबेरी जैम लेंगे और strawberry Cheese cake तैयार करते हैं। ये स्ट्रॉबेरी का जो क्रश हमने तैयार किया था वो लगा दिया है और स्ट्रॉबेरी को कट करके भी लगा सकते हैं। अभी मैंने यहाँ पर एक मिंट की लीफ लगाई है, आप जैसा चाहें ऊपर से गार्निश कर सकते हैं। अब मैं ये butterscotch crush ले रही हूँ और ये रेडीमेड क्रश है और इसे एक चम्मच मैंने लिया है और इसके ऊपर लगा दिया है।
साथ में जो हमने बटर स्कॉच का स्कॉच बनाया था, वो भी हम इसमें डाल देते हैं। ये ऊपर से हमने जो तैयार की थी चिक्की और वो भी हमने इस पर लगा दी। इस तरह से ये बटर स्कॉच फ्लेवर का Cheese cake तैयार हो गया। अब एक चम्मच में मैंने पान फ्लेवर का क्रश लिया है। ये आगे की रेसिपी में, आगे की वीडियो में मैं ये दोनों क्रश भी सिखाने वाली हूँ और ऊपर से पान मसाला लगा दिया है। तो इस तरह से ये चार फ्लेवर के बढ़िया टेस्टी Cheese cake तैयार हुए हैं। और ये देखिए, हम कट करके देखते हैं, एकदम सॉफ्ट और बहुत ही बढ़िया बना है। ये ब्लूबेरी भी हम कट करके देखते हैं, टेस्ट में भी बहुत ही अमेजिंग है। दोस्तों, यकीन मानिए ये बहुत ही बढ़िया बने हैं। आप इस तरह से बनाकर सेल कर सकते हो। आजकल Cheese cake बहुत सेल हो रहा है और बहुत ही कम कीमत में घर पर बहुत आसानी से तैयार कर सकते हो। ये दोस्तों, Cheese cake अलग अलग चार फ्लेवर में और Homemade crush और विदाउट ओवन, विदाउट Mould के। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।